राश्टिय अध्यक्ष के अत्रिक्ते और पदाधिकारियों का मनोनयन नहीं हुआ था आज उन्में से कुछ का मनोनयन किया गया है परदेश अध्यक्ष बनाए गए है स्री रमेश कुस्वाहा जो पुर बिधायक है स्री फजल इमाम मनलिक साहब राश्टिय अध्यक्ष बनाए उसके बाद फिर वो यात्रा पर निकले लेकिन उस दोरान उन्होंने उस समय तक कोई भी पद अपने पार्टी के लिए सेजन नहीं किया था लेकिन अब जब महा सारा कुछ सान्थ हो गया है तो अब आज उन्होंने एक प्रेस कॉन्फरेंस रखा और उसके बाद पदों की बात उन्होंने कही है वो यहां पर मौजूद थें उन्होंने भी अपद का भार समहाला और सभी को एक पार्टी का जो पट्टा होता है वो पहनाया गया फूल दिये गया और सब को मंच पर सम्मानित किया गया और मेरे पीछे आप देखी सकते हैं कि जो महाल बना हुआ है अभी भी वो लोग मौजूद है और उन्होंने उपेंदर कुसवाहा को भी धन्यवाद किया है चले क्या कुछ कहड़ें उपेंदर कुसवाहा सुन लिजे आप को अभी एक सूची दी जाएगी राष्टिये लोग जनता दल के गठन के उपरांत राष्टिये अध्यक्ष के अत्रिक्ते और पदाधिकारियों का मनोनयन नहीं हुआ था आज उन्हें से कुछ का मनोनयन किया गया है राष्टिये प्लाधिकारी के रूप में भी और परदेश प्लाधिकारी के रूप में भी इसकी सूची आपको दी जाएगी इस सूची के अनुसार परदेश अध्यक्ष बनाए गए है स्री रमेश कुस्वाहा जो अपुर्व विधायक है स्रिवान जिलादेई के विधाय के राचुके है रमेश कुस्वाह जी इनको पर्देश अध्यक्ष की जवाब देही दी गई है पर्देश अध्यक्ष पर्देश पनाध्यकारी के रूप में और लोगों का भी कुछ मनवनेन हुआ है लेकिन उसके पहले राच्टिय पनाध्यकारी के रूप में राच्टिय अध्यक्ष का हो गया था है आप सब लोगों को मालू है उसके अत्रिक जितेंदर नाथ जी उपाध्यक्ष संगठन का काम विशेश रूप से उपाध्यक्ष राच्टिय उपाध्यक्ष के रूप में बीहार इकाई में प्रदेश सद्यक्स का तो अमने बतादिया रमिस सिंह कुषवाई जी उसकी अतरिक्त, स्री मदन चौधरी जी उपाध्यक्ष संगठन का काम विशेश रूप से मदन चौधरी जी नमबर वन उपाध्यक्ष के रूप में संगठन का काम देखने के लिए इनका मनुनयन हुआ है उसकी अत्रिक्तिव सुवास चंद्रवंसी जी जो जनर्स सेकरेट्री के रूप में इनका मनुनयन हुआ है सुवास चंद्रवंसी जी और उसकी अत्रिक्तिव स्री बर्जेंद्रकुमार पपूजी महासचीब प्रदेश में सभ परवक्ता महासचीब के साँषब परवक्ता का काम देखेंगे स्री राहुर कुमार यह भी महासचीव सब परवक्ता रामपुकार सिनहा यह भी महासचीव सब परवक्ता तो प्रदेश पताधिकारी जो मुखी काई है पार्टी की उसमें इतने छेनों का मनोनेल हुआ है उसके अत्रिक दो परकोस्ट का भी मनोनेल हुआ है प्रदेश अध् प्रदेश अध्यक्ष अनुसुचित जाती परकोस्ट तो इतना मनुनयन राश्ट्री और प्रदेश इकाई के पताधिकारी के रूप में आज हुआ है जिसकी सुचना आप सब लोगों को दी जा रही है जो लोग भी मनुनित हुए हैं सब लोगों का स्वागत करते हैं इनको बधाई देते हैं कि पार्टी के काम को आप सभी लोगों की देख रेक में मजबूती से आगे बरहना है बिहार के लोगों की बड़ी अपेक्षा है हमारी पार्टी से उनकी अपेक्षा पर सब लोग खरा उतरेंगे बागी संगठन की और विस्तार का काम अभी इन लोगों के मनवें की सूचना आपको दी जा रही है तो आपने सुना एक चीज मैं महाल दीखाना चाहूंगी देखें जो यूबा जुन्होंने अपना पद लिया है वह उपेंदर खुसवाहा जिन्दावाद जिन्दावाद के नारे लगा रहे हैं और अंदर के नारे लगा रहे हैं चले कुछ बच्चे हैं जो है उनसे हम बात कर लेते हैं एक नट आप पार्टी जुएन आप लोग किये हैं क्या किस तरह से मतलब काम करेंगे यूवा तो हर पार्टी में है लेकि हम लोग अपने और से छातर नेता है इनका सपोर्ट करना चाहते हैं उपेंदर कु सौ में सौ परसेंट भरोसा है और इसी के लिए यूवा जो है वो उपेंदर कुस्वाहा को पसंद कर रहे हैं और उन्हें जीतवाने का भी काम करेंगे चलिए अभी के लिए इतना ही बनना है आप लाइब बिहार के साथ हैं निवादे लाइब बिहार यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें